कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपकी crash course की डे नंबर 40 है, यानी 40वें नंबर की क्लास और 90 का हम लोगों का टारगेट है। और ये मत सोचना कि जो पैटर्न बदलने की बात चल रही है या मेंस होगा वो आपके इसको कहीं से कहीं तक प्रभावित नहीं करेगा, ठीक है। यानी आपका जो ये वाले जो एग्ज़ाम है, जो रनिंग एग्ज़ाम है, उस पर नहीं बदला जाता है पैटर्न। वो बदले जाएगा तो वो बात की बात है, लेकिन वो भी धरातल पे उतरना कितना आप समझ सकते हैं कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, क्योंकि अगर आप ग्रुप डी या मतलब इस स्नातक स्तरीय परीक्षा के लिए अगर आप मेन से कराएंगे तो अगर हो भी जाता है एक परसेंट तो फिर वो मुझे लगता है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही होने चाहिए, एमसीक्यू बेस्ड ही होना चाहिए। इस, इसी प्रकार से थोड़ा सा क्वेश्चन मतलब ये होगा कि प्री एक कॉमन कर दिया जाए, छटनी कर दी जाए, उसके बाद मेन से अगर होगा तो वो भी एमसीक्यू बेस्ड ही होगा, ठीक है। अगर होगा तो अब कितना है कितना नहीं है वो बात की बात है, उसको अभी इग्नोर कीजिए, अभी आने वाले एग्जाम आपके, ठीक है। देखिए डे नंबर 40 का आपका जो है crash course के अगला जो है मतलब हम लोग देखेंगे डे 39 में मैंने आपको इसमें कंप्यूटर के क्वेश्चन ऐड करवाए थे। अगला लिखो आप लोग, शाहजहां ने अपने शासनकाल में एक चिहिल सुतुन बनाया था, ठीक है, जिसको 40 खंभों का सभा भवन कहते थे। वो क्या था आखिर, लिखो शाहजहां के काल में, शाहजहां के काल में पूरा लिखना है, ठीक है। क्या लिखोगे, चिहिल सुतुन, चिहिल, ये सब सेवन्थ है और सेवन्थ कल एंड हो जाएगा, ठीक है। मतलब सेवन्थ की क्लास की जो हिस्ट्री है वो कल खत्म हो जाएगी, यानी सेवन्थ एनसीईआरटी खत्म हो जाएगी। शाहजहां के काल में चिहिल सुतुन, इसको ब्रैकेट में लिखो 40 खंभों का सभा भवन, यानी 40 खंभों का सभा भवन का सभा भवन, ये क्या चीज थी, यानी ये क्या चीज थी, लिखो लिखो शाहजहां के काल में चिहिल सुतुन यानी 40 खंभों का भवन क्या था। ये बच्चों मैंने आपको दीवान आम और दीवान खास बताया था ना, ये वही था, ठीक है। ये क्या था, दीवान ए आम, यानी एक प्रकार के सभा भवन, मतलब दीवान ए आम व दीवान ए खास, दीवान ए खास, यानी दीवान आम और दीवान खास क्या था, चिहिल सुतुन इसको बोला जाता था। ये आपको ध्यान देने वाली जो बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने लिखना है, देखो एक बहुत फेमस क्वेश्चन है, हुमायूं नामा, इसकी रचना किसने की है, यानी हुमायूं की जो जीवनी पे लिखी गई है हुमायूं नामा की रचना लिखनी है आपको, ठीक है। तो हुमायूं नामा की रचना लिखो, किसने की आखिर हुमायूं नामा की रचना, गुलबदन बेगम ने, ठीक है। क्या लिखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम के द्वारा क्या की गई थी, हुमायूं नामा की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, एक बच्चों मुगल शासनकाल में ना जो स्थापत्य कला होता है, स्थापत्य मतलब कि आप लोग ये समझ लीजिए जो बिल्डिंग वगैरह बनाना है, भवन निर्माण शैली, यानी स्थापत्य का मतलब होता है सीधे आर्किटेक्ट आर्किटेक्चर जो समझ रहे होंगे आप लोग। तो उसमें क्या हो गया था कि हुमायूं नाम, ये मतलब इनके काल में एक तकनीक आई थी, बांग्ला गुंबद तकनीकी का प्रयोग किस चीज़ के लिए किया जाता था, लिखो मुगल काल में बांग्ला गुंबद तकनीक, मुगल काल में बांग्ला गुंबद तकनीकी का प्रयोग क्यों किया जाता था? ये बच्चों मुगलों द्वारा वास्तुकला के क्षेत्र में छत निर्माण की एक कला थी जो कि बंगाल की बंगाल की शैली थी, ठीक है। तो लिखो वास्तुकला निर्माण में, वास्तुकला यानी स्थापत्य, ठीक है, वास्तुकला क्षेत्र में छत निर्माण की शैली, जो छत बनते हैं ना उसकी निर्माण की एक प्रकार की क्या थी, शैली थी। और इसको ये ध्यान रखना आपको कि जो ये बांग्ला गुंबद तकनीक थी ये बंगाल की क्या थी अपने आप में देन थी, ठीक है। इस पॉइंट को भी आप लोग क्या रखोगे, ध्यान में रखोगे कि देन किसकी थी। अगला क्वेश्चन लिखना आपको, मुगल वास्तुकला से संबंधित पितरा दुरा क्या था, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको, ठीक है। मुगल काल से संबंधित, मुगल स्थापत्य काल से संबंधित पितरा दुरा, इधर लिख लेता हूँ दिख जाएगा ना, हाँ दिख जाएगा, पितरा दुरा, मुगल स्थापत्य कला से संबंधित पितरा दुरा का संबंध लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। ये क्या करते थे बच्चों, जो दीवार वगैरह होती थी ना, जो बिल्डिंग वगैरह बनती थी, उसमें नक्काशी यानी उसमें हीरे जवाहरात, ये संगमरमर की जो दीवारें होती थी उसमें उसको क्या करते थे, उसके डिजाइन बनाते थे, तो पितरा दुरा तकनीक कहते हैं। तो इसमें लिखो मुगल काल में, इसके लिखो मुगल वास्तुकला में संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर को अलंकृत करने की एक तकनीकी थी, ठीक है। लिखो मुगल काल में, मुगल काल में, मुगल काल में लिखो संगमरमर, क्या लिखोगे, मुगल काल में संगमरमर अथवा दीवारों को, यानी इस प्रकार से लिखना जो पितरा दुरा लिखा पूरा लिखो, मुगल वास्तुकला में संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर को अलंकृत करने की तकनीकी, संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर को अलंकृत यानी उसको डिजाइन, ठीक है, मतलब उसको सुंदर बनाने की, अलंकृत। और एक संबंधित किससे है, मुगल वास्तुकला, मुगल वास्तुकला। तो सिंपल सी बात है, अगर आपसे कभी पूछता है कि पितरा दुरा क्या है, आप लोग बता देना मुगल वास्तुकला के क्षेत्र में जो संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर को अलंकृत किया जाता था, सपोज एक दीवार बनाई किसी बिल्डिंग की, उसको डिजाइन किया जाता था, ठीक है, उसमें हीरे जवाहरात वगैरह इस टाइप का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पितरा दुरा क्या चीज़ अपने आप में थी मुगल स्थापत्य कला के क्षेत्र में, तो आपको ये क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो बच्चों यहीं पर अगला क्वेश्चन आता है इसी एनसीईआरटी की किताब में, सेवन्थ अगर जो पढ़ रहा होगा उसके एनसीईआरटी में चेक कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना आपको, शेरशाह का मकबरा कहाँ पर है? शेरशाह का मकबरा, मकबरा मतलब जहां इनको दफनाया गया होगा, ठीक है। मकबरा ये है सासाराम बिहार में, बहुत आता है पेपर में, सासाराम बिहार लिखो, सासाराम। ये दो तरीके से क्वेश्चन आता है इसको, कभी कभी ये ऐसे पूछता है कि जो सासाराम बिहार है उसमें किसका मकबरा है, तब भी आपको इसको क्या रखना है, ध्यान रखना है कि शेरशाह का वहां पे क्या है, मकबरा है। अगला लिखना है आपको, पानीपत की पहली लड़ाई तो मैंने बताई थी ना, पानीपत की दूसरी लड़ाई लिखो, पानीपत की दूसरी लड़ाई ये हुई थी बच्चों का 1556 में, ठीक है, 1556 में। और ये किसके बीच हुई थी? अकबर और हेमू की सेना के बीच, ठीक है। लिखो अकबर, अकबर की सेना हुआ मतलब इसका, ठीक है। भले ही अकबर ने मतलब छोटा बच्चा था वो, उतना बड़ा नहीं था, तो किसी और ने उसकी ओर से भाग लिया, लेकिन अकबर और हेमू की सेना लिख दो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने इसमें लिखना है हल्दी घाटी का युद्ध, ये भी बहुत आता है पेपर में। हल्दी घाटी युद्ध ये हुआ था अपने आप में 1576 में, ये हुआ था महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के बीच, ठीक है। ब्रैकेट में लिखो अकबर प्लस महाराणा प्रताप की क्या किसके बीच हुआ था? सेना के बीच हुआ था। कौन सा युद्ध? हल्दी घाटी का युद्ध। यहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको लिखना है, वो है बहुत इंपॉर्टेंट, जिसको बोलते हैं अपने आप में, मतलब फिलहाल तो आप ऐसे ही लिख लो, चोल काल में लुप्त मोम तकनीकी का प्रयोग किस चीज के लिए किया जाता था? लिखो लुप्त मोम, लुप्त मोम तकनीक, ब्रैकेट में लिखो चोल काल, यानी जो चोल शासन था उनके टाइम पे लुप्त मोम तकनीक जो थी बच्चों, वो क्या थी अपने आप में, कांस्य मूर्तियों के निर्माण के लिए किया जाता था, ठीक है। लिखो कांस्य की जो मूर्तियां होती थी, कांस्य मूर्ति निर्माण हेतु, इसमें क्या करेंगे, जैसे मोम वोम को गला के पिघला के मतलब इस तरीके से स्ट्रक्चर बना के लास्ट में मोम, मोम छोड़ देता होगा उस बॉडी को, तो ये अपने आप में लुप्त मोम तकनीक जो थी कांस्य मूर्ति निर्माण से संबंधित है। ये भी आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट यहीं पे आता है पुष्कर सरोवर कहाँ है? पुष्कर झील या पुष्कर सरोवर राजस्थान में है, ठीक है। कहाँ लिखोगे पुष्कर सरोवर? राजस्थान में। पुष्कर सरोवर कहाँ लिख दिया? राजस्थान में लिख दिया, अजमेर के पास, ब्रैकेट अजमेर कर दो, ब्रैकेट में लिख दो अजमेर के पास, ठीक है। पुष्कर सरोवर कहाँ है? राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, मणिग्रामम और नानादेशी शब्द किस चीज को सूचित करते थे, ठीक है। मणिग्रामन व नानादेशी शब्द लिखो, मणिग्रामन, मणिग्रामम व नानादेशी, नानादेशी ये क्या थे बच्चों ना, दक्षिण भारत में यानी साउथ इंडिया में व्यापारियों का संघ, लिखो दक्षिण भारत में व्यापारियों का संघ, व्यापारियों का संघ क्या कहलाता था? नानादेशी कहलाता था। मणिग्रामम नानादेशी जो थे, ये शब्द जो थे दक्षिण भारत में व्यापारियों के संघ के लिए प्रयोग हुए हैं, ठीक है। इसी तरीके से एक क्वेश्चन आता है आपको, मुस्लिम वोहरा समुदाय का संबंध किससे था? व्या, व्या, मतलब जो व्यापारी वर्ग है, लिखो मुस्लिम वोहरा समुदाय, ये भी क्या थे अपने आप में, व्यापारी थे, ठीक है। व्यापारियों से ही इसका क्या था, व्यापारियों का एक समुदाय था मुस्लिम बोहरा समुदाय, ठीक है, ये भी ध्यान में रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना आपको, जो हम्पी नाम का एक नगर था विजयनगर साम्राज्य के अंदर, वो कहाँ पड़ता है, किन नदियों के बीच पड़ता है? हम्पी नगर लिखो। ये कर्नाटक में बच्चों जो कृष्णा व तुंगभद्रा नदी है ना उसके मध्य है, ठीक है, कृष्णा प्लस तुंगभद्रा नदी लिख दो के मध्य, तुंगभद्रा नदी के मध्य है, ठीक है। तो ये हम्पी नगर की नदियों के पास बसा है पूछेगा तो कृष्णा व तुंगभद्रा नदी, और ये बहुत फेमस नगर है, ठीक है, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट नगर है। यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य से संबंधित चीज़ें मिली हैं, हम्पी के अवशेष मिले हैं, यहाँ पर एक बड़ा साम्राज्य हुआ करता था विजयनगर साम्राज्य, ठीक है। तो उसी से मैं अगला क्वेश्चन लिखा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग लिख लीजिए यहाँ पर, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना ये हुई थी बच्चों अपने आप में 1336 में, और इस समय जो था इनके स्थापना करने वाले दो बंधु थे, हरिहर प्लस बुक्का। इन दो व्यक्तियों ने इसी साम्राज्य की स्थापना की थी। और उस समय दिल्ली में जो शासक कर रहा था, उस समय ब्रैकेट में इसके नीचे लिख दो, दिल्ली में किसका शासन था पूछता है, मोहम्मद बिन तुगलक। क्या लिखोगे, मोहम्मद बिन तुगलक, एमबीटी लिख दिया, समझ जाओगे, ठीक है। अगर कभी ये क्वेश्चन आए विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के समय दिल्ली में कौन सा शासक शासन कर रहा था, मोहम्मद बिन तुगलक शासन कर रहा था, ध्यान रखना इसको। और जो विजयनगर साम्राज्य है ना, इसकी राजधानी भी पूछता है कभी कभी, तो इसकी राजधानी ही वही हम्पी जो मैंने बताया ना, इसकी राजधानी थी, ठीक है। लिखो विजयनगर राज्य की राजधानी किस जगह पे हुआ करती थी, हम्पी नाम की जगह पे हुआ करती थी। और इन्हीं के समय में एक शब्द प्रयोग हुआ है मुरो। लिखो विजयनगर साम्राज्य में मुरो शब्द जो आया है वो उसका मतलब क्या है। विजयनगर साम्राज्य में मुरो शब्द का अर्थ है मुस्लिम सौदागरों के लिए इसको यूज किया है कि जो कि हम्पी के बा, बाजारों में आते थे, ठीक है। लिखो मुस्लिम सौदागर होते थे, मुस्लिम सौदागर मुरो, विजयनगर साम्राज्य के समय में, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला क्वेश्चन आता है, प्रसिद्ध विट्ठल मंदिर यहीं पर हम्पी में है, ठीक है। लिखो प्रसिद्ध विट्ठल मंदिर, प्रसिद्ध विट्ठल मंदिर कहाँ पर स्थित है, हम्पी में अवस्थित है, ये ध्यान रखना। और हम्पी ये कर्नाटका के पास है, ठीक है, विजयनगर साम्राज्य में। और इस विट्ठल मंदिर का जो निर्माण किया था वो कृष्णदेव राय ने किया था। लिखो इस विट्ठल मंदिर का निर्माण जो किया था कृष्णदेव राय ने, विट्ठल मंदिर का निर्माण किसने किया था? कृष्णदेव राय ने किया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन यहीं पर आता है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष या शिव मंदिर भी यहीं पे है, ठीक है। लिखो प्रसिद्ध विरूपाक्ष, बहुत इंपॉर्टेंट है, विरूपाक्ष, प्रसिद्ध विरूपाक्ष और ब्रैकेट में लिख दो शिव मंदिर, ये भी कहाँ है? हम्पी में अवस्थित है, ठीक है। ये भी बहुत आता है कि विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है, हम्पी कर्नाटक में, ये भी ध्यान में आपको क्या रखना होगा, रखना होगा, ठीक है। यहीं पर एक क्वेश्चन आता है, तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? अगला बहुत इंपॉर्टेंट लिख देना इसको भी, तालीकोट का युद्ध ये हुआ था बच्चों पंद्रह सौ पैंसठ में, यानी 1565 में हुआ था। इसी इसी युद्ध को राक्षस तगड़ी का युद्ध भी कहते हैं, ठीक है। लिखो इसी युद्ध को राक्षस तगड़ी का युद्ध, राक्षस तगड़ी का युद्ध कहते हैं, ठीक है। यानी जो आपका तालीकोट का युद्ध हुआ कब हुआ था और किस मतलब का, का, किस इस युद्ध का दूसरा नाम क्या, ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपको, वास्को डी गामा जो था कालीकट के बंदरगाह पे कब पहुंचा? देखो धीरे धीरे हम कहाँ पहुंच गए, विजयनगर साम्राज्य मुगल के क्वेश्चन सेवंथ की किताब में पढ़ने के बाद हम पुर्तगाली यानी जो भारत में आ रहे थे विदेशी लोग वहां पहुंच गए, ठीक है। देखो वास्को डी गामा कालीकट के तट पे कब पहुंचा? <clears throat> वास्को डी गामा किस तट पे आया था ये भी पूछता है, ठीक है। कालीकट बंदरगाह पे लिखो कब पहुंचा, पंद्रह चौदह सौ अट्ठानवे में, यानी वास्को डी गामा के द्वारा जो कालीकट पे प्रवेश किया गया कब पहुंचा था, चौदह सौ अट्ठानवे में। यहीं पे अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, मानशाह किसका सेनापति था? मानशाह किसका सेनापति था? ये अकबर का। मानशाह किसका सेनापति था बच्चों? अकबर का था, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, ये जो तानसेन था वो प्रसिद्ध संगीतकार किसके दरबार में था? लिखो तानसेन जो कि ये प्रसिद्ध संगीतकार था, प्रसिद्ध संगीतकार ये किसके दरबार में था? अकबर के ही दरबार में हुआ करता था, ठीक है। अकबर के दरबार में लिखो तानसेन किसके दरबार में था? अकबर के। और यहीं पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट, बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने किया था? ये अपने आप में किया था बच्चों, किसने? अकबर ने ही किया था, ठीक है। बुलंद दरवाजे का निर्माण करने वाला जो शासक था वो कौन था? अकबर था। यहाँ से क्वेश्चन आपका आता है। तो ये थे आपके आज के जीएस के क्वेश्चन, ठीक है। और अब कल जो है इसकी एंड लास्ट क्लास आएगी सेवन्थ एनसीईआरटी, यानी कल कौन सी क्लास होगी हमारी? डे 41 होगा, यानी डे 41 में आपका क्या खत्म हो जाएगा, <clears throat> एक तो पंवार राजवंश से एंड हो जाएगा, दूसरा सेवन्थ की एनसीईआरटी आपकी एंड हो जाएगी कौन सी क्लास पे? डे 41 में। उसके बाद आपका जो बसता है, उसके बाद कौन सा बसता है? गोरखा, टिहरी राज्य और ब्रिटिश, यानी टोटल मिला के आप मान के चले छः सात क्लासेस, छः क्लासेस यानी 46 के आसपास हम लोग, 47 पे आसपास हम लोग ये पूरा मतलब जो ये वाला पोर्शन उसको एंड कर देंगे। यानी तीन क्लास उसके बाद हमें क्या चाहिए, स्वतंत्रता संग्राम से लेकर उत्तराखंड के इतिहास मतलब जो राज्य निर्माण, मान के चलिए पचास क्लासेस में हम कहाँ पहुँच जाएंगे सीधे सीधे आपका जो आपका उत्तराखंड राज्य निर्माण था, ठीक है। अब उसके बाद जो एनसीईआरटी आती है वो एट्थ वाली जो आती है पाँच क्लासेज उसको लेके चलिए आप लोग, यानी फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स के आसपास हम एट्थ की एनसीईआरटी हिस्ट्री कंप्लीट कर लेंगे। नाइन्थ टेंथ ज़्यादा समय नहीं रहेगा क्योंकि उसमें वर्ल्ड हिस्ट्री के पोर्शन है, तो वर्ल्ड हिस्ट्री आपका बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, उम्मीद मत करना आ गया तो एक आध क्वेश्चन आएगा, वरना बहुत कम चांसेस हैं। उसके बाद आगे आएगा आपका इलेवंथ, वहाँ आपको फिर आपको प्राचीन भारत के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मध्यकालीन भारत के देखने को मिलेंगे, मॉडर्न भारत यानी आधुनिक भारत के देखने को मिलेंगे। क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं कर रहा कि सिक्स्थ को लिंक करूँ इलेवंथ से, फिर उससे क्या होगा ना, टाइम मेरा बहुत कंज्यूम हो जाएगा। तो अगला जो है उत्तराखंड के क्वेश्चन लिख लिया आप लोग, उत्तराखंड पहला क्वेश्चन लिखो, जिया कनकदेई संरक्षिका किसकी नियुक्त हुई थी? प्रदीप, प्रदीप, ये प्रदीप शाह की। लिखो जिया कनकदेई, जिया कनकदेई किसकी संरक्षिका नियुक्त हुई थी? किसकी संरक्षिका नियुक्त हुई थी? प्रदीप शाह की। किसकी संरक्षिका नियुक्त हुई थी ये? प्रदीप शाह की, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखना आपको, कल्याणचंद चतुर्थ की रोहिला आक्रमण के समय सहायता किस पंवार शासक ने की थी? लिखो कल्याण चंद फोर्थ यानी चतुर्थ की रोहिला आक्रमण जब हुआ था, रोहिला आक्रमण, इसके ब्रैकेट में लिखो सत्रह सौ तैंतालीस, सेवनटीन हंड्रेड एंड फोर्टी थ्री, यानी आपने क्या लिखना है, कल्याणचंद फोर्थ की रोहिला आक्रमण के समय सहायता किस पंवार शासक ने की थी? प्रदीप शाह ने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इससे दो क्वेश्चन बन गए, एक तो सहायता किसने की थी, एक तीसरा दूसरा बन गया रोहिला आक्रमण कब हुआ था, अगला बन गया रोहिला आक्रमण के समय चंद शासक कौन था, यानी तीन क्वेश्चन इसी लाइन से आपके बन गए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन गलत मत करके आना। अगला लिखना है आपको, श्रीनगर में मंगलेश्वर मंदिर की स्थापना किसने की थी? लिखो श्रीनगर में, श्रीनगर में मंगलेश्वर मंदिर, श्रीनगर में मंगलेश्वर मंदिर की स्थापना प्रदीप शाह का एक मंत्री था चंद्रमणि डंगवाल, उसका नाम था, ठीक है। लिखो चंद्रमणि डंगवाल, ब्रैकेट में लिखो प्रदीप शाह का का एक मंत्री था, ठीक है, यानी इसका नाम था चंद्रमणि डंगवाल, इसी ने श्रीनगर में मंगलेश्वर मंदिर की स्थापना की थी। अगला लिखना आपको, चंद व पवार वंश की दोस्ती का काल या मित्रता का काल या स्वर्ण काल कौन किसको कहा जाता है? लिखो चंद प्लस पवार की मित्रता का काल, काल के किसके शासनकाल को कहा जाता है? प्रदीप शाह, इधर लिख दिया मैंने, ठीक है, लिखो प्रदीप शाह के शासनकाल को, प्रदीप शाह के शासनकाल को क्या कहा जाता है? चंद और पंवार वंश की मित्रता का काल कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके अलावा देख लो आप लोग, प्रदीप शाह का एक राज, रा, राजकवि था मेधाकर शर्मा। तो अगला क्वेश्चन लिख रहा हूँ, मेधाकर शर्मा किसका राजकवि था? क्या लिखोगे? मेधाकर शर्मा, मेधाकर शर्मा किसका क्या था? राजकवि था। राज्य का राजकवि मतलब उसके राज उसमें, ठीक है, राजकवि, दरबारी कवि। तो इसमें क्या लिखोगे? प्रदीप शाह का, प्रदीप शाह का क्या था ये? राज कवि था, ठीक है। कौन? ये अपने आप में मेधाकर शर्मा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए कि दो किताबों के नाम आपको लिखने हैं, वो मैं लिख देता हूँ, दो के दो साथ लिखना है, ठीक है। एक लिखो गढ़वाल पेंटिंग्स और गढ़गीता संग्राम किसके द्वारा लिखी गई है। ये बहुत बार बता दिया मैंने, आता भी है क्वेश्चन, ठीक ही है, बताने से क्या दिक्कत है, वो सीरीज में आ ही गया बीच में, तो बताने से कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लिखो गढ़वाल पेंटिंग्स प्लस गढ़गीता संग्राम, गढ़गीता संग्राम ये किसके द्वारा लिखी गई है, मतलब किसकी है? मौला राम की, ठीक है, यानी किस किस किससे संबंधित है? मौला राम से संबंधित है। ये क्वेश्चन भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, देहरादून में द्वितीय रोहिला आक्रमण कब हुआ था? देहरादून में द्वितीय रोहिला आक्रमण, यानी रोहिला ने कब दूसरी बार आक्रमण किया था? ये क्या था? सत्रह सौ छियासी में, 1786 में इसको क्या किया था, दूसरा आक्रमण हुआ था देहरादून में रोहिला का, ठीक है। अगला लिखना आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्का इक्यावनवी बावनवी क्या है? इक्यावनी बावनी ये क्या चीज है, ठीक है। तो ये बच्चों सत्रह सौ पिचानवे के आसपास जो गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ा उसको बोला जाता है इक्याव इक्यावनी बावनी। लिखो गढ़वाल का भीषण अकाल, गढ़वाल का भीषण अकाल, और ये कब पड़ा था? लगभग सत्रह सौ पिचानवे के आसपास। इसी को बोला जाता है इक्यावनी बावनी, ठीक है। और यहीं पे एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आता है, गढ़वाल का जो भूकंप था, ठीक है। लिखो ये क्वेश्चन बहुत बार आ गया, लिखो गढ़वाल में विनाशकारी भूकंप, लिखो बहुत बार आ गया, गढ़वाल में विनाशकारी भूकंप कब आया था? 1803 में, ठीक है। ये भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है पेपर में। अगला लिखो, अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा कौन था? अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा, अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा। इसका क्या मतलब है अखंड गढ़वाल, यानी जब टिहरी रियासत अलग नहीं हुई थी, ठीक है, पहले टिहरी रियासत भी एक ही थी, प्रद्युम्न शाह था, ठीक है। यानी अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा कौन था अगर क्वेश्चन में पूछता है तो आपको पता होना चाहिए प्रद्युम्न शाह था, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपने जो लिखना है वो लिखना है गढ़वाल तथा कुमाऊं दोनों जगह पर शासन करने वाला एकमात्र शासक, यानी गढ़वाल प्लस कुमाऊं दोनों की गद्दी पे बैठकर शासन करने वाला शासक भी कौन था, प्रद्युम्न शाह। ये भी लिख रखा है मैंने, ठीक है, लिखो लिखा मतलब पहले बता दिया। गढ़वाल प्लस कुमाऊं की गद्दी से शासन करने वाला एकमात्र शासक, शासन करने वाला एकमात्र शासक जो था बच्चों वो कौन था, प्रद्युम्न शाह था, प्रद्युम्न शाह था, ठीक है। ये गढ़वाल में और वहां की दोनों की क्या बैठा था, गद्दी पर बैठा था। अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, पवार वंश में आय व्यय का अधिकारी कौन था, लिखो पवार वंश में, पवार वंश में आय व्यय यानी इनकम और एक्सपेंडिचर, आय व्यय अधिकारी जो था वो क्या कहलाता था, दीवान कहलाता था। आय व्यय का अधिकारी कौन कहलाता था, दीवान था वो। ये भी क्या करना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला लिखना आपको, पवार शासनकाल में प्रचलित औताली क्या था, एक प्रकार का राजस्व कर, लिखो पवार शासनकाल में प्रसिद्ध औताली, ये था बच्चों राजस्व का, रेवेन्यू टैक्स, राजस्व कर अपने आप था, ठीक है, औताली था। इसके अलावा ये देखना कि जो इस समय में जो सुरक्षा यानी पवार शासनकाल में राजधानी की सुरक्षा का जिम्मा किसके पास था, लिखो पवार शासनकाल में राजधानी की सुरक्षा, पवार काल में राजधानी की सुरक्षा का जिम्मा जिस अधिकारी के पास था उसको बोला जाता था क्या, गोलदार। क्या बोलते थे उसका, गोलदार बोलते थे इसको, क्या बोलते थे, गोलदार बोलते थे, जो कि राजधानी की क्या करता था, सुरक्षा करता था। इसी प्रकार से राजस्व का प्रमुख अधिकारी जो होता था दफ्तरी होता था। लिखो पवार काल में राजस्व का प्रमुख अधिकारी जो था वो कौन होता था, दफ्तरी। क्या कौन कहलाता था, दफ्तरी कहलाता था, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन लिखना आपको, मौलाराम को साठ गांव जागीर देने वाला पवार शासक कौन था। वैसे ये बाद में लिखना भी लिखने की जरूरत आपको नहीं है, ये मैं आपको क्या करूंगा बता दूंगा, ठीक है। अब वैसे अगर आप लोग लिखना चाहते हो लिख लो जयकृत शाह, यानी मौलाराम को साठ गांव दान देने वाला शासक लिख लो। मौलाराम को साठ गांव सिक्सटी दान करने वाला जो शासक था वो कौन था, जयकृत शाह लिख दिया है, ये नीचे लिखा है जयकृत शाह लिख दिया, ठीक। ये था आपका आज का क्लास। अब देखना, इसमें मैंने आज बच्चों कंप्यूटर ऐड नहीं की हुई है, वो आज थोड़ा समय नहीं मिल पाया, थोड़ा सा मैं दो तीन मिनट आपको बोलना चाहता हूँ इस जो अभी वर्तमान हालात हैं, ठीक है। आप लोग, कई लोग बहुत इसमें मतलब पैनिक ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही होगी, और उन बच्चों का जिनका फेयर तरीके से सिलेक्शन हुआ था वो बहुत ज़्यादा अभी क्या करेंगे, डिमोटिवेट या बहुत परेशान होंगे, मैं समझ रहा हूँ। और ऐसे बच्चे उस समय परेशान थे जिनका किसी वजह से, इन लोगों की वजह से जिसने गलत काम किए, इनकी वजह से उस समय सिलेक्शन रुक चुका था। यानी कहीं ना कहीं ये देखा जाए, आप सबकी जो हालत है, यानी जो पढ़ने वाले मेहनती छात्र हैं, देखो भर्ती फेयर तरीके से हो, पारदर्शिता तरी-, पारदर्शी तरीके से हो, उसमें सही बंदू का सिलेक्शन हुआ, जिसका हुआ बढ़िया है, जिसका नहीं हुआ, अगर पारदर्शी तरीके से नहीं हुआ, किसी का अपनी मेहनत की वजह से नहीं हुआ, उसमें तो कोई दुख नहीं होता। लेकिन अभी जो है वो आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य और संयम की मतलब ज़रूरत है, ठीक है। हालात जो भी होंगे बेहतर की हम लोग उम्मीद कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पैनिक लेके अपने आप को डिप्रेस्ड मत कर देना, ठीक है, क्योंकि ये समय जो बुरा है ये भी बीत जाएगा, आज नहीं कब तक नहीं बीतेगा बताओ, एक महीना दो महीना, और दोनों हालातों के लिए तैयार रहिए। मतलब कई बच्चे सोच रहे हैं कि भर्ती कैंसिल होगी, कई को लग रहा है कि नहीं होनी चाहिए, जो भी है जैसा भी होगा, जो डिसीजन होगा लास्ट में मानना तो सभी को पड़ेगा ना। जिस तरीके से अभी जांच का विषय है, जांच चल रही है आपकी, तो मैं ये कह रहा हूँ अगर किसी केस में भर्ती कैंसिल हो जाती है फाइनल, तो इतना ज़्यादा आप लोगों को मतलब परेशान मत होना, आप लोग फिर लड़, लड़ना, ठीक है, फिर खड़े उठना, फिर आप लोग दिखा देना कि आप तब भी सही थे, आप आज भी सही हैं, ठीक है। और उन बच्चों के लिए फिर से एक अपॉर्चुनिटी आ जाएगी जो बहुत माइनर मार्क्स से वहाँ पे रुके हैं, जो पॉइंट मार्क्स में रुके हैं, एक नंबर से दो नंबर से जो रुके हैं, उनके लिए एक फिर से क्या मिल सकता है, चांस मिल सकता है, ठीक है। तो जो भी होगा जैसा भी होगा, लास्ट में डिसीजन हम सभी को मानना है, वो तो आप जानते ही जानते हैं, सभी को मानना ही पड़ेगा। तो उसके आधार पे आप लोग देखेंगे कि आप लोग बहुत टेंशन, बहुत ज़्यादा परेशान मत होना, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए, थैंक यू.